नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
सिपाही बहाली के खाली सीटों पर नियुक्ति मामले में सुप्रीम कोर्ट ने सरकार व जेएसएससी को किया नोटिस। सुप्रीम कोर्ट ने वर्ष 2015 में शुरू हुई सिपाही बहाली में रिक्त रह गई सीटों पर नियुक्ति के मामले में दायर स्पेशल लीव पिटीशन पर सुनवाई करते हुए Jharkhand सरकार व Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग को नोटिस जारी किया है। कोर्ट ने पूछा है कि क्षैतिज आरक्षण से संबंधित रिक्त रह गई सीटों पर नियुक्ति क्यों नहीं की गई, क्यों नहीं एसएलपी को स्वीकार किया जाए। जस्टिस अनिरुद्ध बोस व जस्टिस धुलिया की खंडपीठ में मामले की सुनवाई हुई। इससे पूर्व प्रार्थी की ओर से अधिवक्ता मनोज टंडन ने पक्ष रखते हुए खंडपीठ को बताया है कि क्षैतिज आरक्षण से संबंधित रिक्त सीटों को अगली वैकेंसी में नहीं भेजा जा सकता है। इन सीटों को वर्तमान वैकेंसी में ही भरा जा सकता है। महिला अभ्यर्थियों के नहीं रहने पर पुरुष अभ्यर्थी जो योग्य हैं, जिन्हें क्वालिफाई मार्क्स मिला है, उनकी नियुक्ति की जाएगी। Jharkhand में ठंड बढ़ गई है। शीतलहर चलने के कारण अगले दो दिनों में ठंड बढ़ेगी। मौसम विभाग के अनुसार न्यूनतम तापमान में तीन से चार डिग्री गिरावट आने की संभावना है। वहीं आगामी पंद्रह जनवरी तक सुबह में कोहरे रहने की संभावना जताई गई है। बढ़ती ठंड को देखते हुए मौसम विभाग ने लोगों को सतर्क रहने की अपील की है। खासकर बच्चों को विशेष सावधानी बरतने की सलाह दी गई। मौसम केंद्र Ranchi के अनुसार बादल छंटने के बाद ठंड बढ़ने और बर्फीली हवा चलने से लोगों को परेशानी हो सकती है। उत्तर भारत में बर्फबारी और बंगाल की खाड़ी से Jharkhand में नमी आने से राज्य में ठंड का प्रकोप बढ़ा है। अगले कुछ दिनों तक सुबह में कोहरा रहेगा, जबकि दिन में मौसम साफ रहेगा। बता दें, Ranchi में गुरुवार को न्यूनतम तापमान 10 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया है। जैक बोर्ड दसवीं बारहवीं की परीक्षा चौदह मार्च से शुरू। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल की परीक्षा की डेट शीट आ गई है। डेट शीट के मुताबिक जैक बोर्ड की मैट्रिक और इंटर की परीक्षा चौदह मार्च से शुरू होगी। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल ने शुक्रवार को परीक्षा के प्रोग्राम भी जारी कर दिए हैं। जैक ने अपनी वेबसाइट पर मॉडल प्रश्न पत्र जारी कर दिया है ताकि विद्यार्थी उससे परीक्षा की तैयारी कर सके। मैट्रिक की परीक्षा प्रथम व इंटर की परीक्षा द्वितीय पाली में होगी। मैट्रिक की परीक्षा तीन व इंटर की परीक्षा पाँच अप्रैल को समाप्त हो जाएगी। Jharkhand सरकार ने ज्वाइंट इंजीनियरिंग एड्रेस मेंस की परीक्षा में विद्यार्थियों को कोई दिक्कत न हो, इसलिए इंटर साइंस की परीक्षा पहले ही खत्म करने की व्यवस्था की है। इस बार इंटर साइंस की परीक्षा 29 मार्च को ही खत्म हो जाएगी। बता दें, परीक्षा ओएमआर सीट व उत्तर पुस्तिका दोनों पर ली जाएगी। ओएमआर सीट पर परीक्षा के लिए पाँच मिनट बाद उत्तर पुस्तिका पर परीक्षा शुरू होगी। ओएमआर सीट पर ली गई परीक्षा के सभी प्रश्न एक अंक व बहुविकल्पी होंगी।
रेबिका हत्याकांड, सड़क पर उतरा पहाड़िया समुदाय, फांसी की मांग। Jharkhand के संथाल परगना में रेबिका पहाड़ीन हत्याकांड के आरोपियों को सरेआम फांसी की सजा देने की मांग हिल असेंबली पहाड़िया महासभा ने की है। महासभा के बैनर तले शुक्रवार को पहाड़िया समाज के लोगों ने लिट्टी पड़ा बाजार को बंद करा दिया। उन्होंने सड़क जाम कर जनजीवन अस्त व्यस्त कर दिया है। बता दें, साहेबगंज के बोरियो में दिसंबर 2022 में रेबिका पहाड़ीन की निर्मम हत्या कर दी गई थी। हिल असेंबली पहाड़िया महासभा के महासचिव शिवचरण मालतो ने प्रदर्शन की अगुवाई की। इस दौरान पहाड़िया समुदाय के लोगों ने हाथों में तख्ती लेकर आरोपियों को फांसी देने की मांग की। कहा है कि रेबिका हत्याकांड के मुख्य आरोपी दिलदार अंसारी को जल्द से जल्द चौराहे पर सरेआम फांसी की सजा दी जाए। पारण परेड में बोले Cm Hemant, police training institute का होगा जीर्णोद्धार। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि आपने यहाँ जो प्रशिक्षण प्राप्त किया है वह तो एक शुरुआत है। आप जब अपने कर्तव्य और जिम्मेदारियों का निर्वहन करेंगे तो आपको कई नई और अलग-अलग तरह की चुनौतियों का सामना करना पड़ेगा। ऐसे में इन चुनौतियों से निपटने में आपका प्रशिक्षण, बुद्धि और विवेक काम आएगा। प्रशिक्षण अनवरत चलने वाली प्रक्रिया है, इससे आप अपने आप को और बेहतर और कुशल बनाते हैं। मुख्यमंत्री बोकारो स्थित जैप चार ग्राउंड में S I R B zero एक dumka, S I R B दो खूंटी, I R B आठ गोड्डा के जवानों के पारण परेड समारोह में संबोधित कर रहे थे। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि विभिन्न कार्यक्रमों के दौरान पुलिस प्रशिक्षण केंद्रों और संस्थानों में जाने का मौका मिलता है। इस दौरान वहां की अद्यतन स्थिति की जानकारी लेने के दौरान कई समस्याएं होने की बात मालूम होती है। Jharkhand के चतरा में पुलिस और टीएसपीसी उग्रवादियों के बीच मुठभेड़। Jharkhand के चतरा जिले के कुंदा थाना क्षेत्र के अनगड़ा जंगल में शुक्रवार की सुबह पुलिस व टीएसपीसी उग्रवादियों के बीच मुठभेड़ हुई। काफी देर तक दोनों ओर से मुठभेड़ चली। पुलिस को हावी होता देख उग्रवादी फायरिंग करते हुए जंगल का फायदा उठाकर भागने में सफल रहे। मुठभेड़ स्थल से पुलिस ने भारी मात्रा में सामान बरामद किया है। एसपी राकेश रंजन ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर इसकी जानकारी दी। बता दें, चतरा एसपी ने कहा है कि Jharkhand को नक्सल मुक्त बनाने को लेकर लगातार छापेमारी अभियान चलाया जा रहा है। डीजीपी के निर्देश पर नक्सल संगठनों के खिलाफ चौतरफा कार्रवाई की जा रही है। इसी दिशा में पुलिस को लगातार सफलता भी मिल रही है। Ranchi पहुंचे गृह मंत्री अमित शाह। गृह मंत्री अमित शाह शुक्रवार को Ranchi के बिरसा मुंडा एयरपोर्ट पर पहुंचे। वे शनिवार को चाईबासा से 2024 के लोकसभा चुनाव के लिए प्रचार प्रसार का शंखनाद करने वाले हैं। इस मौके पर वे Jharkhand भाजपा के जनप्रतिनिधियों, नेताओं और कार्यकर्ताओं से मुलाकात करने वाले हैं। अमित शाह इस दौरान चाईबासा में एक रैली को भी संबोधित करेंगे। अमित शाह के इस दौरे का मुख्य उद्देश्य चुनाव को लेकर प्रदेश के नेता चर्चा करके रणनीति बनाने और रणनीति पर किस तरीके से काम किया जाए। बता दें कि कुछ दिन पहले ही भाजपा नेता सुनील बंसल ने भी भाजपा का दौरा किया था और चुनावों को लेकर पार्टी नेताओं से चर्चा की थी।
सरकारी स्कूल में छुट्टी के एक घंटे बाद निकल सकेंगे शिक्षक। सभी सरकारी स्कूलों के शिक्षकों को अब छुट्टी के एक घंटे बाद तक स्कूल में रुकना होगा। विद्यार्थियों के छुट्टी के एक घंटे बाद शिक्षकों को प्रस्थान करने के आदेश दिए गए हैं। इस दौरान शिक्षकों को अन्य शैक्षणिक कार्य और पढ़ाई में कमजोर विद्यार्थियों के लिए एक्स्ट्रा क्लास लेने को कहा गया। स्कूलों में शिक्षा के स्तर को सुधारने के लिए शिक्षा सचिव के आदेश पर जिला शिक्षा अधीक्षक ने सभी स्कूलों को निर्देश जारी किया है। इस नए आदेश के तहत स्कूलों में सुबह नौ बजे से लेकर दोपहर तीन बजे तक स्कूल का संचालन होगा, जिसमें शिक्षकों को सुबह आठ पैंतालीस तक स्कूल पहुंचना होगा और शाम चार बजे स्कूल से निकलने का निर्देश दिया गया है। हालांकि यह निर्देश कुछ महीनों पूर्व भी जारी किया गया था, जिस पर प्राथमिक शिक्षक संघ के विरोध प्रदर्शन पर यह आदेश वापस ले लिया गया था। Jharkhand में शुरू होगा प्रवासी मजदूरों का सर्वेक्षण। प्रदेश में प्रवासी मजदूरों का सर्वे किया जाएगा। इसके लिए Jharkhand सरकार की ओर से श्रम विभाग को जिम्मेदारी दी गई है। तीस दिसंबर को इस संबंध में सरकार की ओर से जारी दिशा निर्देश के बाद श्रमायुक्त व Jharkhand सरकार के संजीव कुमार बेसरा ने इस संबंध में सभी जिलों के श्रम विभाग को आदेश जारी किया। राज्य के सभी 24 जिलों में प्रवासी श्रमिकों के सर्वेक्षण कार्य हेतु पीडीएजी परामर्श एलएलपी एजेंसी को अनुमति प्रदान की है। बताया जाता है कि कोरोना महामारी के दौरान दूसरे राज्यों से लौटे श्रमिकों का सही आकलन सरकार के पास नहीं मिल रहा है। इस लिहाज से फिर से प्राइवेट कंपनी के जरिए यह काम पूरा किया जाएगा। बता दें, धनबाद श्रम विभाग को सरकार का यह प्राप्त है कि कोरोना काल के दौरान हजारों की संख्या में दूसरे राज्य से प्रवासी मजदूर का आगमन हुआ है। नए साल पर गिरिडीह के युवाओं को मिलेगी नौकरी। गिरिडीह जिले में बड़ी संख्या में बेरोजगार युवाओं की फौज खड़ी है। इन युवाओं को प्रशासन से रोजगार की आस है। इसी कड़ी में नए साल पर इन युवाओं को रोजगार से जोड़ने और जोड़कर उपलब्ध कराने का साल बनेगा। बता दें, जिले के युवाओं को नए साल में नियोजन की सौगात मिलेगी। वहीं मनरेगा जॉब कार्ड धारकों के लिए व्यापक पैमाने पर रोजगार का भी सृजन किया जाएगा। अखिल Jharkhand छात्र संघ का युवा आक्रोश मार्च 12 जनवरी को। आजसू पार्टी की सहयोगी इकाई अखिल Jharkhand छात्र संघ स्वामी विवेकानंद की जयंती तथा राष्ट्रीय युवा दिवस के अवसर पर आक्रोश मार्च निकालेगी। इस दौरान आजसू के प्रदेश स्तरीय पदाधिकारी, कार्यकर्ता तथा नौजवान विधानसभा मैदान से मोराबादी स्थित बापू वाटिका तक पैदल मार्च कर युवा विरोधी सरकार के खिलाफ हुंकार भरेंगे। आजसू के प्रदेश अध्यक्ष गौतम सिंह ने शुक्रवार को हरमू स्थित आजसू पार्टी के प्रधान कार्यालय में इसकी जानकारी दी है। युवा आक्रोश मार्च को लेकर अखिल Jharkhand छात्र संघ के प्रदेश स्तरीय पदाधिकारियों की बैठक आयोजित की गई थी। इसमें मार्च को लेकर विचार विमर्श किया गया।
आदिवासी बचाओ महारैली अब 5 मार्च को। आदिवासी कोऑर्डिनेशन कमेटी द्वारा मोराबादी मैदान में 26 फरवरी को आहूत आदिवासी बचाओ महारैली अब 5 मार्च को होगी। शुक्रवार को करमटोली स्थित केंद्रीय धुमकुड़िया में विभिन्न आदिवासी संगठनों के साझा मंच आदिवासी समन्वय समिति की प्रेस वार्ता में इसकी जानकारी दी गई। वक्ताओं ने कहा है कि 26 फरवरी को अन्य संगठनों के द्वारा सरना धर्म को लेकर मोराबादी में रैली की घोषणा की गई है, जिसके मद्देनजर आदिवासी बचाओ महारैली की तिथि में फेरबदल की गई। इस महारैली में कुर्मी कुर्मी महतो जाति को एसटी में शामिल करने के षड्यंत्र का विरोध किया जाएगा। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से झामुमो ने पूछे चार सवाल। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह Jharkhand दौरे पर हैं। वे शुक्रवार को चाईबासा में सभा करेंगे। उनके दौरे को लेकर Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने उनसे सवाल पूछे हैं। पार्टी का कहना है कि अपने दौरे के दौरान अमित शाह इन सवालों के भी जवाब दे। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के Jharkhand दौरे को लेकर राज्य की राजनीति गर्म हो गई है। भाजपा नेता और देश के गृह मंत्री अमित शाह के Ranchi पहुंचने से पहले ही Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने संवाददाता सम्मेलन कर पारसनाथ विवाद के लिए भाजपा और केंद्र की सरकार को दोषी करार देते हुए कहा है कि 2019 के भारत के राजपत्र को रद्द करने की जगह उसके सिर्फ दो उपबंधों को स्थगित क्यों किया जा रहा है, यह बात जैन समाज के लोगों को समझाना चाहिए। Jharkhand में सुखाड़ का आकलन करने 9 जनवरी को Ranchi पहुंचेगी केंद्रीय टीम। Jharkhand के सूखाग्रस्त प्रखंडों का जायजा लेने के लिए केंद्रीय टीम 9 जनवरी को आ रही है। इस दौरान टीम में शामिल अधिकारी 13 जनवरी तक विभिन्न प्रखंडों का भ्रमण कर सूखा का आकलन कर अपनी रिपोर्ट राज्य सरकार को सौंपेंगे। बता दें, पूर्वी सिंहभूम और सिमडेगा को छोड़कर Jharkhand के 22 जिलों के 226 प्रखंड सूखाग्रस्त घोषित किए गए हैं। इसका आकलन करने केंद्रीय टीम 9 जनवरी की शाम साढ़े सात बजे Ranchi आ रही है। तेरह जनवरी तक राज्य के सूखाग्रस्त क्षेत्रों का भ्रमण कर केंद्रीय टीम जमीनी हकीकत से अवगत होगी। इस दौरान राज्य सरकार की ओर से केंद्रीय टीम के समक्ष सूखा राहत सहायता मद में 9000 करोड़ रुपए की मांग की जाएगी। Jharkhand में एक उर्वरक जांच लैब के भरोसे 32 लाख किसान। Jharkhand में कृषि और किसानों को लेकर बातें ज़्यादा और काम कम होती है। इसका जीता जागता उदाहरण है कि राज्य में केवल एक उर्वरक जांच लैब का होना। ऐसे में राज्य में अच्छी खेती और अच्छी उपज की बात बेमानी लगती है। बता दें, खनिज और प्राकृतिक संसाधनों से भरे Jharkhand के लोगों की आजीविका का मुख्य साधन कृषि एवं पशुपालन ही है। ऐसे में Jharkhand की सरकार अक्सर किसानों, पशुपालकों के कल्याण की बातें करती रहती है, लेकिन हैरान करने की बात यह है कि जिस Jharkhand में बत्तीस लाख से अधिक किसान उपज के लिए अपने खेतों में यूरिया, डीएपी सहित अन्य खाद और रसायनों का इस्तेमाल करते हैं, उस खाद की गुणवत्ता कैसी है, यह जांचने तक की पर्याप्त व्यवस्था नहीं है।
जनप्रतिनिधि, आमजन और सरकारी अधिकारी अपनी जिम्मेदारी निभाए मंत्री। हजारीबाग प्रभारी मंत्री सह अध्यक्ष जिला बीस सूत्री सत्यानंद भोक्ता श्रम नियोजन प्रशिक्षण एवं कौशल विकास विभाग Jharkhand सरकार की अध्यक्षता में शुक्रवार को बीस सूत्री एवं जिला योजना समिति की बैठक समाहरणालय सभागार में संपन्न हुई। बैठक की अध्यक्षता करते हुए प्रभारी मंत्री ने कहा है कि अधिकारी विभागीय कार्यों एवं जिम्मेदारियों का ठीक से निर्वहन करें, अन्य विभागों के साथ बेहतर समन्वय कर विभागीय कार्यों को अंजाम तक पहुंचाए। योजना का लाभ समाज के निचले स्तर तक सही व पारदर्शी तरीके से पहुंचे, यही हमारी अपेक्षा है। ठंड के कारण 9 जनवरी तक बंद रहेंगे आंगनवाड़ी केंद्र। ठंड की मार नौनिहालों पर भी पड़ने लगी है। जिला समाज कल्याण विभाग ने सभी आंगनवाड़ी केंद्रों को 9 जनवरी तक बंद करने का निर्णय लिया है। पोषाहार से लेकर टीकाकरण का कार्य भी आंगनवाड़ी केंद्रों में बंद रहेगा। नौनिहालों को जरूरत पड़ने पर उप स्वास्थ्य केंद्र में इलाज कराया जाएगा। बता दें, जिला समाज कल्याण पदाधिकारी स्नेहा कश्यप ने बताया है कि ठंड को देखते हुए यह फैसला लिया गया है। 6 जनवरी से सभी केंद्र बंद हैं, अब 10 जनवरी को खुलेंगे। उन्होंने बताया है कि नोटिफिकेशन देर से आने की वजह से अभी केंद्र को बंद कराया गया है। गृह मंत्री अमित शाह पहुंचे Ranchi. केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह शुक्रवार रात नौ बजकर अट्ठाईस मिनट पर Ranchi पहुंचे हैं। बिरसा मुंडा एयरपोर्ट पर भाजपा नेताओं और कार्यकर्ताओं ने शाह का भव्य स्वागत किया। एयरपोर्ट से निकलकर अमित शाह का काफिला सीधे होटल रेडिसन ब्लू पहुंचा, जहां वे रात्रि विश्राम करेंगे। अमित शाह शनिवार सुबह 10 बजे Ranchi एयरपोर्ट से चाईबासा रवाना होंगे। चाईबासा में वे चुनाव की तैयारी में लगे पार्टी के नेताओं और कार्यकर्ताओं को संबोधित करेंगे। बता दें, अमित शाह का Ranchi पहुंचने का समय शाम छह बजे निर्धारित था, लेकिन कुछ कारणों से उनका प्लेन रात नौ अट्ठाईस पर एयरपोर्ट पहुंचा। अमित शाह के दौरे को लेकर पुलिस ने सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए हैं। Jharkhand में आठ लाख विद्यार्थी मैट्रिक और इंटर की परीक्षा देंगे। Jharkhand में वर्ष 2023 में कुल आठ लाख विद्यार्थी मैट्रिक और इंटर की परीक्षा देंगे। मैट्रिक की परीक्षा देने वाले विद्यार्थियों की संख्या साढ़े चार लाख से अधिक है, जबकि इंटर की परीक्षा देने वाले विद्यार्थियों की संख्या करीब साढ़े तीन लाख होगी। बता दें कि इस बार पिछले वर्ष की तुलना में एक पॉइंट एक नौ लाख विद्यार्थी अधिक हैं। जैक ने वर्ष 2023 की मैट्रिक इंटर परीक्षा का मॉडल प्रश्न सेट भी जारी कर दिया है। इस मॉडल क्वेश्चन पेपर के अनुसार ओएमआर सीट व उत्तर पुस्तिका पर 40-40 अंक की परीक्षा ली जाएगी। उत्तर पुस्तिका पर ली जाने वाली परीक्षा में एक, दो, तीन व पाँच नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे। मॉडल प्रश्न पत्र जैक की वेबसाइट पर उपलब्ध है। Jharkhand के तैंतीस हजार अधिवक्ता न्यायिक कार्यों से रहे दूर। Jharkhand स्टेट बार काउंसिल के अध्यक्ष राजेंद्र कृष्ण ने बताया है कि राज्य भर के अधिवक्ता आज न्यायिक कार्य नहीं कर रहे हैं। सात जनवरी को भी अधिवक्ता न्यायिक कार्य नहीं करेंगे। वहीं आठ जनवरी को राज्य के सभी जिला बार एसोसिएशन के पदाधिकारियों के साथ काउंसिल की बैठक होगी। इसमें आगे की रणनीति पर विचार विमर्श कर निर्णय लिया जाएगा।
हालांकि कुछ अधिवक्ताओं के कोर्ट जाने और पैरवी करने की सूचनाएं मिल रही है। यदि ऐसा हुआ है तो काउंसिल निश्चित रूप से वैसे अधिवक्ताओं के खिलाफ विधि सम्मत कार्रवाई करेगी। काउंसिल के अध्यक्ष श्री कृष्ण ने बताया है कि राज्य सरकार द्वारा कोर्ट फीस में भारी बढ़ोतरी का अधिवक्ता विरोध कर रहे हैं। पटना सिंगरौली एक्सप्रेस 20 जनवरी तक चौपन तक ही जाएगी। धनबाद रेल मंडल के अंतर्गत इंटरलॉकिंग कार्य के कारण 8 जनवरी से 17 जनवरी तक पटना सिंगरौली एक्सप्रेस के परिचालन में बदलाव किया गया है। आंशिक समापन के साथ यह ट्रेन 7 जनवरी से 20 जनवरी तक चौपन तक ही जाएगी। इसी तरह सिंगरौली पटना एक्सप्रेस 8 जनवरी से 21 जनवरी तक चौपन से चलेगी। रेल विभाग ने अनिल कुमार तिवारी को रेलवे यातायात निरीक्षक बनाया है, जबकि उनकी जगह पर उमेश कुमार को डाल्टनगंज स्टेशन का अधीक्षक बनाया गया है। रामगढ़ उपचुनाव को लेकर तैयारी। रामगढ़ विधायक ममता देवी की विधायकी जाने के बाद उपचुनाव को लेकर प्रशासनिक तैयारी शुरू हो गई है। रामगढ़ उपायुक्त माधवी मिश्रा ने भी इसकी तैयारी शुरू कर दी है। इस संदर्भ में उपायुक्त ने कहा है कि उपचुनाव को लेकर पूरे विधानसभा क्षेत्र में पुख्ता तैयारी की जाएगी। यहाँ के मतदाताओं को वोट डालने में कोई परेशानी न हो, इसका विशेष ख्याल रखा जाएगा। मतदान केंद्र में मूलभूत सुविधाओं का बहाल कराया जाएगा। जागरूक अभियान चलाया जाएगा, जो कि लोगों को मतदान करने के लिए प्रेरित किया जाएगा। सीआरपीएफ जवान अमित सिंह ने खुद को मारी गोली। सीआरपीएफ 60 बटालियन के जवान अमित सिंह ने पहले कैंप में अंधाधुंध फायरिंग की, फिर खुद ही अपने मुंह के नीचे इंसास राइफल से गोली मार ली है। गोली चलते ही वे फर्श पर गिर गए। इससे मौके पर ही जवान की मौत हो गई। गोली चलने की आवाज़ से कैंप में थोड़ी देर के लिए अफरा तफरी मच गई। घटना स्थल पर जवानों ने अमित सिंह को फर्श पर पड़ा देखा। यह घटना घोर नक्सल प्रभावित गोइलकेरा थाना अंतर्गत आरा हासा सीआरपीएफ के 60 बटालियन कैंप में हुई है। पुलिस ने सीआरपीएफ जवान की इंसास राइफल और उनका मोबाइल जब्त कर लिया है। मामले की जांच की जा रही है। मृतक अमित जम्मू कश्मीर के बिसना के देवली थाना क्षेत्र के थे। गृह मंत्री के सुरक्षा में 4500 से अधिक जवान तैनात। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह दो दिवसीय दौरे पर शुक्रवार को Ranchi आ रहे हैं। यहां से 7 जनवरी को पश्चिमी सिंहभूम के मुख्यालय चाईबासा से सभा को संबोधित करेंगे। अमित शाह के दौरे को लेकर सुरक्षा व्यवस्था चाक चौबंद की गई है। इनकी सुरक्षा में बाहर से 30 कंपनी के 4500 जवान और दूसरे जिले के 250 पुलिस अफसर्स को बुलाया गया है। सुरक्षा की कमान संभाल रहे एसपी सभी पहलुओं पर नजर बनाए हुए हैं। टाटा कॉलेज स्थित कार्यक्रम स्थल से आने जाने वाले सभी रास्ते पर चप्पे चप्पे पर सुरक्षा बल तैनात रहेंगे। वहीं जिला पुलिस के साथ बाहर से 30 कंपनी जवान मंगाए गए हैं। एक कंपनी में 150 से 200 के बीच जवान रहते हैं। करीब साढ़े चार हजार से अधिक जवान तैनात रहेंगे। धन्यवाद। दिन भर की खबर को जानने के लिए शाम साढ़े पाँच बजे वीडियो देखना ना भूले। साथ ही साथ आप वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.